मुवी स्टार्ट होती है और हमें एक बीच हाउस दिखाया जाता है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि दो गैंग के बीच में मिटिंग चल रही है इस मुवी का हमारा जो मेन क्यारेटर है इसका नाम है मसीमो यहाँ इस मिटी में मसिमो के फादर दो लोगों से बात करे है इन दो गैंग्स्टर ने बहुत सारी लड़कियों को किड्नेप कर लिया है पर उन्हें कंट्री से बाहर ले जाने में इन्हें बड़ी सी प्रॉलम है ये प्रॉल्लम सॉल्ट करने के लिए मसीमो के फादर के पास वो आय हुए है मसीमो के फादर एक बड़े माफिया गैंगे बोस है तो यह सब वो कर सकते है पर उन्हें यह सही नहीं लगता यह उन्हें मना कर देते हैं क्योंकि इनकी रूल्स के वो खिलाफ है जब मिटिंग चल रही है तब मसीमो बीच पर लॉरा को देखता है लॉरा यह हमारी में क्यारेटर है मसीमो से देख कर बहुत या अट्रेक्टेड होता है मसीमो के फादर उसके पास आते और कहते हैं कि दोनों बहुत घटिया लोग थे पर फिर भी हमें इनके साथ बिजनेस करना ही पड़ेगा आगे चल कर हमारी काम नहीं आ सकते हैं लॉरा को देखते हुए मसीमो को उसके फादर नोटिस करते है मसीमो के फादर कहते हैं कि वो ब्यूटिफुल है और फिर भी तुम्हें जरा केरफूर रहना पड़ेगा खुबसूरती तुम्हें बरबात करकर छोड़ सकती है फादर मसीमो को जरा सीरियस होने के लिए कहते हैं सब बिजनेस फादर को यह समालना पड़ता है और मसीमो जादा उसमें इंटरेस ने लेता आगे चलकर मसीमो को ही सब कुछ रण करना पड़ेगा इसलिए उसे कहते हैं कि आप जरा तुम सीरियस हो जाओ यह तोनों बात ही कर रहे हैं तभी मसीमो के फादर को गोली लग जाती है यह गोली किसने चलाई थी यहां पता नहीं चलता पर इसमें मसीमो भी इंजोर रो जाता है फादर की यही टेथ होती है पर मसीमो बच जाता है इसके बाद थोड़े दिन गुजर चुके मसीमो पूरी तरह से रिकोर हो चुका है उसके उसके अकाउंटांस से मीटिंग चल रहे है यह हम देख सकते हैं उसके accountants उसे कहते हैं कि आपके father के मर जाने के बाद उनकी सिर्फ 30% revenue आपको मिलेगी Masimo कहता है कि मैंने तुम्हें सब कुछ पैसे दे दिये थे उसे क्या करना था यह तुम्हारी responsibility थी मुझे यह मत बताओ कि मुझे सिर्फ 30% ही मिलने वाले है Masimo पर कोई भी agree नहीं करता तो सब के file Masimo के पास है उन files में कई लोग के affairs भी होते है Masimo फिर कहता है कि तुम्हारी भी बड़ी company है अगर मैं यह सब out publicly कर दूँगा तो सब share तुम्हारे भी डूप जाएंगे और बचे-बचे पैसों में इसे तुम्हारी company में buy कर लूँगा और तुम्हें इ fire करूँगा सब डर जाते है Masimo कहता है कि जो भी सब पैसे है वो सब मुझे मिल जाने चाहिए और उस पर वो 10% interest भी लेने वाला है इस scene से Masimo किस तरह का strong character है यह हमें पता चलता है इसके parallel scene में Laura एक marketing meeting में है Laura की company में एक बड़ा सा loss हुआ है उसका core कर उसे कहता है कि तुम्हेरी वज़े से हुआ है Laura easily victim हो जाए इस तरह का character नहीं है वो भी यहाँ fight करती है जो fact जिस तरह से थे वो उससी तरह से कहती है उसका job जाने वाला था पर उसे वो save कर लेती है इसके बाद हम देखते है कि Laura अपने घर आती है उसका एक boyfriend है आज वो उसके साथ intimate होना चाती है पर उसका boyfriend कहता है कि कल हमारी fright है तुम ज़रा आज आराम कर लो इनकी relationship कही दिनों से सही नहीं चल रही इस वज़े से एक trip लेना चाते है लौरा फिर रात में अपने आप को ही ब्लीज कर लेती है नेकसे नहीं हम देखते है कि Laura और उसका boyfriend holiday के लिए आ चुके है लौरा का boyfriend उससे dinner के लिए लेकर जाता है यहां लौरा के friends भी है उसके लिए एक बड़ा सा toast करता है यह सब बात ही कर रहे है तभी हम देखते हैं कि उनके लिए champagne की bottle आती है इन्होंने order नहीं की पर किसी ने उन्हें gift की है लौरा थोड़ी देन में washroom जाती है यहां वो मसीमों से टकराती है इससे हम बोल सकते हैं मसीमों नहीं वो bottle उसे भीजी थी नेकसें में हम देखते हैं कि नेकस सुबा लौरा अपनी friend Olga के साथ hangout करती है लौरा का boyfriend उसे बाहर लेकर जाने वाला था पर वो अकिला ही चला गया उसकी friend उसे कहती है क्यों ऐसे कैसे कर सकता है लौरा कहती है कि उसके live में कुछ priorities है पर उस priorities की list में कभी भी में first number पर नहीं आती है लौरा का boyfriend उसके पास आता है लौरा उसे confront करती है वो कहता है कि तुमारी heart condition है जिवाजे से जादो तुम activity नहीं कर सकती है लौरा को सच्वूच एक heart condition है लौरा कहती है हर बार तुम हर conversation को सिर्व मेरे heart condition पर ही नहीं blame कर सकते है उस पर गुसा होकर वहाँ से उच जली जाती है रात में वो अकेली shopping कर रही थी तब ही कुछ लोगों ने उसे किर्णाप कर लिया directly next रात ही उटती है वो समझ नहीं पाती कि वो कहा है आसपास देखती है सब घर डुनती है जब वो living room में आती है तब उसका बड़ा सा portrait वहाँ लगाय हुआ है यहाँ अबर मसीमो उसके पास आ जाता है लॉराडर जाती है तुम हो कोन, यहाँ मझे क्यों रख रहे हो मसीमो कहता है मैं तुम्हे सब कुछ बताता हो पर एक चीज़ तुम ध्यार रखना कभी भी मैं जोट नहीं बोलता आप मसीमो एक्ष्पेंट करना स्टार्ट करता है मसीमो कहता है कुछ मन पहले मैंने तुम्हें बीच पर देखा था तुम्हें देखते ही मुझे प्यार हो गया था उसके बाद मुझे कोली लग गए और मैं वह हॉस्पिडल में था मैं तुम्हें ढूनना चाता था और तुम्हेरे बारे में मुझे कुछ भी पता नहीं था उस इंसिडन को दो-तीन साल गुजर चुके है इतने सालों तक तुम्हें अहीं में ढून रहा था मसीमो अपनी बिजनेस के लिए खुमता रहता है तो इसलिए लॉरा को उसने देख लिया था और उसने उसे किण्याप कर लिया लॉरा कहती है कि मैं कोई चीज नहीं हो ऐसे तुम मुझे पा नहीं सकते है मसीमो कहता है कि हाँ मुझे पता है इसलिए मैं तुम्हें एक साल देना चाहता हूँ एक साल में तुम अगर मेरे पैर में नहीं पड़ी तुम्हें तुम्हें जाने दूँगा लॉरा कहती है मेरा बॉयफरेंड है मेरे लाइफ है, ऐसे कैसे मैं छोड़ सकती हूँ लॉरा के बॉइफरेंग का चक्कर चल रहा था उसके सब फोटो मसिमो लॉरा को दिखाता है उसका हार्ट ब्रेक हो जाता है पर फिर भी वो एक करने के लिए राजी नहीं है वो रेजिस्ट करती है और मसिमो के गन अपने हाथ में ले लेती है मसिमो उसे कंट्रोल कर लेता है मसिमो कहता है, हमेशा मुझे जूबी चीज़ चाहिए थी वो मैंने पा ली है मुझे कभी भी गुसा मत दिलाना वरना बहुत बुरा होगा यह लॉरा से बात कर रहा था तो यह मसिमो के आदमी वहा जाते है एक इशु है जो उन्हें सौट ओट करना है मसिमो फिर अपने बेस्ट्रेंड में आयो हो में दिखता है मुवी के फास में हमने कुछ लोग दिखे थे जो लेड़कों की टैफिन करना चाहते थे मसिमो के फादर में उन्हें मना किया था पर फिर भी यह कर रहे थे जिसने किया था उस आदमी को यहाँ पकड कर रखा है मसिमो कहते हैं मेरी बिजनिस से तुम कुछ चुरा लेते तो भी शायद में तुम्हें माफ कर देता पर तुमने जो किया है बहुत ही गलत किया है लॉरा इस जगा से भादनी के कुशिश करती है वो बाहर आती है तब ही मसिमो इस आदमी को मार रहा होता है यह मर्डर देखकर उसे चक कर आ जाती है नेक सुभा जब लॉरा उटती है तब उसके पास मसिमो बेटा हुआ है उसे यहता है जो तुमने देखा तुम्हें नहीं देखना चाहिए था मैं तुम्हें अशूर करता हूँ जिसको भी मैंने मारा है वो यह डिज़र करता था लौरा जल्दी से इस सिचुएशन से नहीं निकल पाएगी यह उसने एक से उटकर लिया है वो मसिमो को कहती है कि मुझे मेरा लैपटॉप और मोबाहिल चाहिए मसिमो कहता है कि मुझे अच्छा आइड़ा नहीं लगता जब सही टाइम आएगा तो सब कुछ तुम्हें मिल जाएगा मसिमो कहता है तुम्हेरा सब सामन में यहां लाच चुका हूँ मेरा आदमी डॉमनी को हमेशा तुम्हेरे साथ रहेगा जो भी चीज़े तुम्हें चाहिए होगी वो सब लाग कर देगा लॉरा जब लंज के लिए आती है तब उसके लिए बहुत सारी चीज़े बनवाई हुई है थोड़ी दर में मसिमो उसके पास आता है और कहता है कि आज मुझे ज़रा काम है तो तुम मेरे साथ चलोगी लॉरा कहती है तुम्हारे साथ में कहीं भी नहीं आने वाली मसिमो बोलता है कि मैंने पूछा नहीं था एक आर्ट रह था और उसे जबर्दस से ले कर जाता है मसिमो का काम हो जाने के बाद लॉरा उसे बहुत सारी शौपिंग करवाती है शौपिंग करते वग एक शौप से हो भागती है और पुलिस के पास आती है जब मसीमो वहाँ पहुंचता है तो पुलिस भी उसे इग्नोर कर देते है मसीमो उसे कहता है कि तुम्हारी मर्जी के खिलाफ मैं तुम्हें टजबे नहीं करूँगा अगले नेक साल तक तुम्हें मेरे साथ ही रहना है तो जल से जल तुम इस situation को accept कर लो यह मेरे लिए और तुम्हारे लिए भी easy होगा तुम्हें जो लगता है कि मैं एक monster हो इस तरह से मैं नहीं हो लॉरा फिर कहती है मुझे जल से जल मेरा laptop और mobile चाहिए उसे एक डिश पसंद है तो बनवाने के लिए कहती है लॉरा अब थोड़ा सा comfortable होकर रात में डिनर के लिए आती है वो मसिमो से पूछती है कि अगर मैं एक साल तक यहें रहने वाली हो तो तुम करते क्या हो तुम कौन हो यह तुम मुझे पता होना चाहिए मसिमो कहता है कि जितना तुमें कम बता हो यही सही होगा पर फिर भी उससे कहता है कि मेरे बहुत सारे रेस्टोरेंट्स अलग-अलग बिजनेसेस है तुम मुझे ऐस बिजनेसमन कहीं भी इंट्रडूस करा सकती हो मसिमो फिर लॉरा के पास आता है कहता है कि जन्टल बनने में मुझे तुम सारा हेल्प करना लॉरा रात में अपने बेड्रूमे आती है तब उसका लैट्टॉप और फोन उसे मिल चुका है वो अपने मदर को और फ्रेंज को कॉल कर देती है उसके बॉर्फरेंट के रूम में मसिमो ने अल्रेडी एक लिटर रखवा है था जिसमें लिखा था कि लॉरा उसे हमेशा के लिए छोड़ कर जा रही है इसलिए उसका बॉर्फरेंट उसे नहीं डून रहा था लॉरा सबको इंफर्म करती है कि एक नए कंट्री में उसे जॉब मिल चुका है और सबको वो जल्दी से जल्द मिलने के लिए आएके लॉरा जब सोती है तो मसिमो उसके पास आकर सो जाता है सुबह होने बाद लॉरा नोटिस करती है अब मसिमो की चिडाने के लिए उसके सामने ही नहा दिये मसीमो ने उसे कहा है जब तब उसे आलाओंड नहीं करेगे तब तक वो उसे टेस्ट लेगा तो उसे पूरी तरह से और जिडाने वाली है मसीमो चीड़ कर उसे गरता है कि हमेशा मुझे जो चीज़ चेए थी वो जो मिल चुकी है तुम मुझे जादा जिडाओ मत वरना तुम्हारा हाल बहुत बुरा होगा आज मसीमो ज़रा बाहर जाने वाला है तो लॉरा कभी अपनी फ्लाइट में लेकर जाता है लॉरा रजिस्ट कर रही थी तो उसे उसने पूरी थरा से बान दिया है यहाँ इस फ्लाइट में उसे रिजाने की कोशिश करता है तो फेल सिन सकेता है जब तक तुम मुझे हा नहीं करोगी तब तक में तुम्हें टच नहीं करने वाला मसीमो को इंबेरस करना यही लॉरा का मीशन बन चुका है मसीमो जब अपनी प्रदर से बात कर रहा होता है तो लॉरा भाहाती है बहुत ही अनपुर्पेट तरीके से आईस्क्रीम खाती है सब लोग के सामने फॉंटन में जाकर नहाती है मसीमो बहुत चिट जाता है रात में एक रूमें वो उसे लेकर जाता है यहाँ पर बेट से जबरदस्ती उसे बात देता है लॉरा को वो कहता है कि तुम पता होना चाहिए कि क्या तुम मिस्स कर रही हो एक लड़की को वो अंदर गुलाता है उसके साथ इंटिमिट हो जाता है यह उसके लॉरा को जेलस फिल कराने की एक कोशिश है थोड़ी तेर में अब इने कलब में जाना है लॉरा फिर से मसिमो को इंबररirsin करने के लिए एक चोटी से ब्रेंटी है मसिमो एदेककर फिर से जेटता है जब वो कलब में जाते है तो मसिमो के सामने एक दूसरे आदमी के साथ हो फ्लट करती है थोड़ी देल में ये आदमी उसके साथ जबरदस्ती करने लग जाता है मसिमो गुस्सा आता है इस आदमी को बहुत मारता है उसके हाथ पर एक गोली भी चला देता है मसिमो के फादर का एक फ्रेंड है जो इनके लिए काम करता है उसके फादर फिगर ही वो है मसिमो को कहता है कि जिस आदमी को तुमने मारा हू मेरे राइवल ग्याइंग का एक मिंबर है तुमने जो किया है इसी वजे से अब war स्टार्ट हो चुकी है लॉरा यह सब सुन रही थी उसे लगा कि मसीमो ने उस आदमी को मार टाला मसीमो उसे समझाता है पर गहता है कि यह सब तुम्हारी इकलती है इन दोनों में फाइट हो जाती है लॉरा गुस्से में इस याड से जम मार देती है मसीमो उसे बचा लेता है लौरा को जब भूश आता है तो मसीमो कहता है कि मैं फिरसे नहीं होने दूगा एक बार मैंने तुम्हें खूँ दिया था फिरसे मैं तुम्हें नहीं खो सकता लौरा को रियलाइज होता है कि मसीमो साचुच में उससे बहुत पैर करता है लॉरा भी अब मान जाती है और ये दोनों इंटिमेट हो जाते है बहुत सारे दिन उन्हें ही यार्ट पर बिताते है एक दिन मसीमो लॉरा को कहता है कि हमें पार्टी में जाना है ये एक गाला पार्टी है, इसका मतलब है, सब लोग मास्क वेरा पहन कर डांस करने वाले है, लोरो को नेकवर देने के लिए, स्पेशल आदमी बुलाये जाते है, लोरा बहुत खुश होती है, रात में ये तोनों गाला में आते है, बहुत ब्यूटिफुल डांस करते है, इन लोरा पुशती है कि तुम्हें ब्रेक अप कर किया, मसिमो कहता है कि जिस दिन मैंने तुम्हें देखा, उसी दिन मैंने ब्रेक अप कर लिया, मसिमो ने दो तिन साल तर लोरा की फोटो अपने बेटरूम में रखी थी, सबको लगता था कि लोरा कभी भी उसे नहीं मिलेगी इसे वज़े से उसकी girlfriend को भी लारा के बारे में पता था लारा अंगर्वर्वर्वर्वल महसुस करती है और दुनों घर आ जाते है एक दूसरी के साथ intimate होते है मसिमो लारा से कहता है कि बहुत दिन हो चुके है तुमने friends अपनी family से नहीं मिली तो उसके लिए वो ticket वगरा book करकर देता है वहाँ से जाते जाते उसे I love you खेता है लारा अब अपनी country में आ चुकी है अपनी friend ओल्गा से मिलनी के लिए जाती है ओल्गा से सब कुछ वो जूट कहती है उसे अच्छी job मिल चुकी है और अच्छा boyfriend भी है यह सब उसे कहती है सब चीजे शुगर कोट करकर उसे पताती है और उसकी friend भी smart है वोल्गा कहती है कि यह सब बादे तुमारे पास ही रखो सचुच में क्या हुआ यह तुम मुझे बताओ इसके नेक्सिन में लारा हमें डारेक्ली रोती हुए दिखती है वो अपनी friend को सब कुछ सच सच बता देती है उसकी friend को भी उसके लिए बहुत बुरा लगता है लारा को चेर अब करने के लिए और का उसे बाहर लेकर जाती है यह massage करवा थे, new haircut करते यह दिन बहुत अच्छा सब बिता थे रात में जब यह party करने के लिए club में आ दे तब लारा का ex-boyfriend भी वहा है लारा को समझाने के कोशिश करता है वो कहता है कि तुमसे बहुत प्यार करता हो वो कहता है तुमने जो सब photo देखी वो सब गलत है मैं नशे में था, इस वाज़े से यह सब हो गया लारा का पीछा करते करते वो उसके apartment दगा जाता है लारा उसे जाने के लिए कहती है पर वो जानी रहा होता यहाँ इस apartment में मसिमो अल्डेडी आ चुका था लारा को बाइफ्रेंट यह देखकर वहाँ से चला जाता है इसके बाद यह दोनों फिर से इंटिमेट हो जाते है लारा अब मसिमो से कहती है कि अब मुझे एक सान नहीं चाहिए वो भी उससे पैर करती है सुबह होती तो लारा नोटीस करती है कि उसके finger में already ring है वो बहले surprise होती है पर मसिमो उसे शादी करने के लिए उसे पूछता है लारा भी उसे हाँ कहती है लारा की एक friend की शादी है वहाँ पर वो मसिमो को भी लेकर आती है लारा के mother और father यहाँ present है लारा actual में police है और मसिमो इटेलियन लारा के mother father को मसिमो की language नहीं पता और मसिमो को उनकी लॉरा मसिमो को अपने मदर फादर से इंट्रोडूस करवाती है फादर पुछते है कि करता क्या है मसिमो कहता है कि मैं एक गैंस्टर हूँ पर लॉरा के मदर फादर को यह समोज मिन आता लॉरा अब सबसे मिल चुकी है तो फिर से वो इटली आ चाते हैं इन दोनों ने डिसाइड किया है कि इनकी शादी इसी कंट्री में होगी लॉरा नहीं चाहती कि किसी को भी पता चले कि मसिमो एक्चुन में करता क्या है इस वज़े से अपनी वीडिंग परो किसी को भी नहीं बुलाने वाली हम इटालियन से मसिमों की शादी तुम से हो कि कोई भी नहीं चाहता एक कुछ पॉस्टन नहीं है पर इस से हमारी बिजनेस पर कुछ फरक पड़ सकता है नेक से नम लेखते हैं कि लॉरा की फ्रेंड ओलगा यहाँ आ चुकी है लॉरा अपनी फ्रेंड से कहती है कि वो प्रेगनेंट है उसकी फ्रेंड उससे बहुत दिचिट जाती है उससे कहती है तो हमें लाइब के साथ कर कह रही हो तुम्हें रेलाइज नहीं हो रहा पर तुम्हें एक गोल्डन केज में हो तुम्हें अब यह सब सही लग सकता है पर आगे चल कर फ्यूचर में तुम्हें बहुत प्रॉल्म आ सकते हैं लॉरा इन सब चीजों के बारे में नहीं सोचना चाती है उसकी फ्रेम भी उसे समझ लीती है वो मजाग में कहती है कि आटलिस तुम्हेरे बच्चे तो खुब सरद आएंगे वो समार्ड नहीं होंगे पर खुब सरद होंगे यह दोना इसमार बहुत हस्ती है लॉरा और ओल्गा फिर वेडिंग शौपिंग करते हैं शौपिंग करते हैं बहुत मजी करते हैं नेकसे में हम देखते हैं, मसिमो के एडवाइजर को कॉल आता है, वो बहुत ही टेंशन में है, वो जल्दी भाग कर मसिमो के पास जाता है, लॉरा की जान को खत्रा है, यह उसे कहता है, लॉरा और ओल्गा दोनों गाड़ी में थी, लॉरा ओल्गा से कहने रही थी, वो पेग पीजे गिर कर वो रोने लग जाता है लॉरा टनल में गई थी पर टनल के बाहर हम पुलिस की गाड़ी देखते हैं यानि कि लॉरा को कुछ हो चुका है यहीं मूवी इंड कर देते हैं आज का वीडियो हम यहीं कदम करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो कि ले थे धंडू